नमस्कार, जयतु Bharat GST and other laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
यदि Fly Ash Bricks में Fly Ash का content 90% से कम हो तो उस पर GST कितना लगेगा, उसके बारे में Appellate Authority for Advance Ruling Gujarat ने एक निर्णय दिया है, उसी के बारे में आज के अंक में चर्चा करते हैं। इस केस में जो एप्लीकेंट थे उन्होंने यह बताया कि Fly Ash Bricks और Fly Ash ब्लॉक्स मैन्युफैक्चर करने के लिए सीमेंट की आवश्यकता 5% से 20%, Fly Ash की 40% से 60%, मिट्टी यानी सैंड की 35% से 55% और चूना 5% से 20% तक रिक्वायर्ड होता है। उसके अलावा जितनी भी आवश्यकता हो उतना पानी का उपयोग होता है। इन्हें मिक्स करके फिर Fly Ash Bricks और Fly Ash ब्लॉक्स बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार से जो निर्मित होता है Fly Ash Bricks, उस पर GST का क्या रेट लगेगा। इस संदर्भ में Fly Ash Bricks और Fly Ash ब्लॉक्स पर GST लागू होने से क्या-क्या रेट रहा, क्या-क्या एंट्री रही, वह भी देख लेते हैं। तो शुरुआत में 1 जुलाई 2017 से लेकर 14 नवंबर 2017 तक notification number one oblique two thousand seventeen central tax rate के शेड्यूल 2 में सीरियल नंबर 177 पर Fly Ash Bricks and Fly Ash blocks, उस पर 12% ड्यूटी थी। इसमें simply Fly Ash Bricks and Fly Ash blocks इतना ही शब्द लिखा गया था। उसके बाद में उस नोटिफिकेशन में संशोधन करके शेड्यूल 2 में से उस एंट्री को हटा दिया गया और शेड्यूल 1 में सीरियल नंबर 225 ए पर Fly Ash Bricks और Fly Ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content यह एंट्री रखी गई थी और उस पर 5% GST रेट लगता था क्योंकि यह शेड्यूल 1 के अंदर थी। इसके बाद में फिर से एक बार 1 जनवरी 2019 से यह एंट्री चेंज कर दी गई और शेड्यूल 1 में ही सीरियल नंबर 225 ए के बदले 225 बी में Fly Ash Bricks और Fly Ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content और बाद में Fly Ash ब्लॉक्स यह भी उसमें ऐड कर दिया गया, उन पर भी 5% GST लगता था।
तो इस प्रकार से हम देखें तो यह जो Fly Ash Bricks और fly ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content, ये जो शब्द हैं इन्हीं के ऊपर इस पूरे केस के अंदर आर्ग्यूमेंट थी। यहाँ पर जो एप्लीकेंट थे उनका यह कहना था कि यह जो कंडीशन है विथ 90% और मोर Fly Ash content, यह कंडीशन केवल जो पीछे का वर्ड्स है और Fly Ash एग्रीगेट उसी पर लागू पड़ेगा। यदि Fly Ash एग्रीगेट में 90% से ज़्यादा Fly Ash content है तो वह इस एंट्री में आएगा, और यह जो 90% Fly Ash की कंडीशन है वह Fly Ash Bricks पर लागू नहीं पड़ेगी। यही उनकी मेन कंटेंशन था। इसके बारे में Appellate Authority for Advance Ruling ने क्या कहा वह भी देख लेते हैं। यहाँ पर अथॉरिटी ने यह कहा कि GST काउंसिल का इरादा Fly Ash Bricks और Fly Ash एग्रीगेट्स को अलग से बताने का होता तो वह एंट्री में भी उसे उसी प्रकार से अलग से बताते जैसे Fly Ash ब्लॉक्स को अलग से बताया है सेमीकोलन करके, लेकिन इस तरह की एंट्री है नहीं। और 1 जनवरी 2019 के बाद में 2 वर्ष का लगभग समय होने के बावजूद भी उस एंट्री में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया। इससे सरकार का इरादा यही लगता है कि Fly Ash Bricks और Fly Ash एग्रीगेटर दोनों में ही यदि 90% से ज़्यादा का Fly Ash content हो तभी उसको 5% GST का बेनिफिट मिलेगा, अन्यथा 5% GST का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो यह जो एंट्री है Fly Ash Bricks और Fly Ash aggregator aggregate with 90% और मोर Fly Ash content, उसका अर्थ इंटरप्रिटेशन अथॉरिटी ने यह निकाला कि Fly Ash Bricks with 90% और मोर Fly Ash content और fly ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content, यानी दोनों ही केस में 90% और मोर का Fly Ash content होना चाहिए था। जो एपिलेंट ने कहा कि आप ये Fly Ash Bricks यहीं तक का वर्ड पढ़िए, इसमें कोई कंडीशन नहीं है 90% और मोर Fly Ash content की, और केवल जो ये fly ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content है उसको आप अलग से पढ़िए। इस कंटेंशन को अथॉरिटी ने नहीं माना और उनका यह कहना था कि Fly Ash Bricks और fly ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content, अर्थात जो 90% और मोर Fly Ash content की कंडीशन है वह Fly Ash Bricks पर भी लागू होगी और Fly Ash एग्रीगेट पर भी लागू होगी। इस प्रकार से उस एंट्री के अंदर यह तीन चीजें अलग-अलग हो गई, fly ash bricks with 90% और more fly ash content, fly ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content और Fly Ash ब्लॉक्स।
अथॉरिटी ने इस केस में यह निर्णय दिया कि जो, क्योंकि मैन्युफैक्चरर इस केस में जो एप्लीकेंट है, एपेलेंट है, उसने स्वयं ही कहा है कि उसकी जो Fly Ash Bricks है उसमें लगभग 60% Fly Ash है, 90% से ज़्यादा Fly Ash नहीं है, तो वह एंट्री 225 बी के अंदर नहीं आएगा। और यह जो इस प्रकार का Fly Ash Bricks है जिसमें 90% से कम का Fly Ash content हो, उसके लिए और कोई भी एंट्री नहीं है, तो शेड्यूल 3 में जो सीरियल नंबर 453 है, any chapter goods which are not specified in schedule 1, 2, 4, 5 और 6, उसके अंतर्गत यह प्रोडक्ट आएगी Fly Ash Bricks और उस पर 18% का GST लगेगा। इसके पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि 31 मार्च 2022 को चार अलग-अलग नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं और उन नोटिफिकेशन के अंदर भी यह जो प्रोडक्ट है उसमें से एक सीरियल नंबर ये जो 176 बी है उसमें Fly Ash Bricks और fly ash aggregate with 90% और मोर Fly Ash content, wordings वही हैं। तो जो मैन्युफैक्चरर या supplier fly ash bricks supply कर रहे हैं लेकिन Fly Ash का कंटेंट उसमें 90% से कम है, तो उसके लिए यह संशय अभी भी रहेगा कि क्या उनकी प्रोडक्ट इन एंट्रीज में आती है या नहीं। तो कोई भी निर्णय लेने से पहले वे इसके बारे में योग्य सलाह अवश्य ले लें, क्योंकि जो मैंने बताया एक appellate authority for advance ruling का डिसीजन है, उसके अनुसार यह 90% और मोर Fly Ash content, यह कंडीशन Fly Ash Bricks में भी लागू पड़ती है।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।